तो कक्षा 11वीं के प्रिय विद्यार्थियों, आज की इस वीडियो में हम आप लोगों के लिए लेकर आ चुके हैं कक्षा 11वीं का बी सेट का पूर्व अभ्यास परीक्षा का भूगोल का पेपर। और गाइस आज के इस वीडियो में हम आप लोगों के लिए आपका ये जो भूगोल का पेपर है बी सेट का पूर्व परीक्षा अभ्यास प्रश्न पत्र का, इसे पूरा का पूरा हल सहित बताने वाले हैं। हाँ दोस्तों, प्रश्न क्रमांक एक से लास्ट तक का आपके पेपर में जितने भी प्रश्न होंगे सभी के सभी हल सहित बताने वाले हैं। तो दोस्तों वीडियो को लास्ट तक जरूर देखें और दोस्तों वीडियो में आगे बढ़ें उससे पहले हमारा आपसे बस एक ही छोटा सा रिक्वेस्ट है, यदि आप लोगों ने अभी तक इस YouTube channel mister science lover को सब्सक्राइब नहीं किया है तो नीचे जो लाल काला पीला हरा जैसा भी आपको सब्सक्राइब का बटन दिखे उसे दबाकर चैनल को सब्सक्राइब कर लेना है, साथ ही दबा लेना है बेल आइकन घंटी को। चलिए गाइस, तो बिना कुछ देरी के वीडियो में आगे बढ़ते हैं और आप लोगों के लिए बताते हैं आपका कक्षा 11वीं का geography या भूगोल का set-B का abhyas prashn patra का सॉल्यूशन। चलिए चलते हैं सबसे पहले प्रश्न क्रमांक एक की ओर। तो गाइस यहाँ पर आप लोग देखोगे यहाँ पर आपका प्रश्न क्रमांक एक है, जहाँ पर आपको सही विकल्प चुनकर लिखना है। यहाँ पर आपका पहला लिखा है निम्नलिखित में से किस विद्वान ने भूगोल शब्द का प्रयोग किया किया था, तो इसका राइट आंसर आ जाएगा दोस्तों आपका पहले का द नंबर का आ जाएगा एरेटोस्थनीज, इसका राइट आंसर हो जाएगा। इसके बाद दोस्तों यहाँ पर देखोगे आपका विकल्प नंबर दो आता है, जिसमें लिखा हुआ है क्या, यहाँ पर लिखा हुआ है दूसरे नंबर के विकल्प में सबसे अधिक विनाशकारी तरंग मानी जाती है, तो इसका राइट आंसर आ जाएगा आपका क्या, दूसरे का आ जाएगा सा नंबर का, जहाँ पर धरातलीय तरंग आ जाएगा। इसके बाद यहाँ पर लिखा सूर्य से पृथ्वी को प्राप्त होने वाली ऊर्जा को कहते हैं, तो इसका राइट आंसर आ जाएगा आपका तीसरे का आ नंबर का सूर्यताप। इसके बाद यहाँ पर देखोगे दोस्तों चौथे नंबर में यहाँ पर लिखा हुआ है क्या, चौथे नंबर में यहाँ पर लिखा हुआ है पृथ्वी तल पर समुद्र तल से समान ऊंचाई पर स्थित दो स्थानों के बीच वायु दाब के परिवर्तन की दर को कहते हैं, तो इसका राइट आंसर आ जाएगा आपका क्या, चौथे का द नंबर का यहाँ पर राइट आंसर आ जाएगा वायु दाब, वायु दाब प्रवणता, इसका राइट आंसर हो जाएगा। इसके बाद यहाँ पर पांचवें में लिखा हुआ है करीबा भू आकृति कहाँ पाई जाती है, तो इसका राइट आंसर आ जाएगा आपका क्या दोस्तों, यहाँ पर पांचवें का आपका द नंबर का आ जाएगा, जहाँ पर कश्मीर हिमालय, इसका राइट आंसर हो जाएगा। इसके बाद दोस्तों यहाँ पर आप लोग देखोगे अगला लिखा हुआ है, यहाँ पर देखोगे दोस्तों छठवें नंबर में यहाँ पर लिखा हुआ है क्या, पूर्वी और पश्चिमी घाट को कौन सी पहाड़ियाँ आपस में मिलाती हैं, तो इसका राइट आंसर आ जाएगा आपका क्या, इसका नीलगिरी, इसका राइट आंसर हो जाएगा। और इस प्रकार से आपका जो प्रश्न क्रमांक एक है पूरा हो जाता है। इसके बाद आता है प्रश्न क्रमांक दो। चलिए देखते हैं प्रश्न क्रमांक दो में आप लोगों से क्या पूछा गया है। तो गाइस यहाँ पर आप लोग देखोगे यहाँ पर आता है आपका क्या प्रश्न क्रमांक दो। तो यहाँ पर देखो यहाँ पर आपका पहले, यहाँ पर आपको क्या करना है, रिक्त स्थानों की पूर्ति करनी है। यहाँ पर आपका पहला रिक्त स्थान लिखा हुआ है भूगोल शब्द जियो एवं खालिस्तान दो शब्दों से मिलकर बना है, तो जियो और ग्राफ इसका राइट आंसर आ जाएगा। क्या आ जाएगा दोस्तों, जियो एवं ग्राफ से मिलकर बना है। इसके बाद यहाँ पर लिखा है पी तरंगों के कंपन की दिशा तरंगों की दिशा के खाली स्थान होती है, तो इसमें आ जाएगा अनुदैर्ध्य। क्या आ जाएगा दोस्तों, अनुदैर्ध्य, इसका राइट आंसर आपको लिख लेना है। देखिए इसमें आपको लिख लेना है दोस्तों अनुदैर्ध्य, अनुदैर्ध्य, इसका राइट आंसर आपको लिख लेना है। इसके बाद दोस्तों यहाँ पर देखोगे तीसरे नंबर में यहाँ पर लिखा हुआ है क्या, तीसरे नंबर में लिखा है आकाश का रंग नीला और खाली, आकाश का रंग नीला खालिस्तान प्रक्रिया के कारण दिखाई देता है, तो इसमें आ जाएगा आपका क्या, प्रकाश का प्रकीर्णन, इसका राइट आंसर आ जाएगा। क्या आ जाएगा दोस्तों, प्रकाश का प्रकाश का प्रकरण, इसका राइट आंसर हो जाएगा। इसके बाद यहाँ पर देखोगे दोस्तों चौथे नंबर में लिखा है ध्रुवीय क्षेत्रों में वायु दाब खाली स्थान होता है, तो इसका आ जाएगा आपका उच्च। क्या होता है दोस्तों, उच्च, इसका राइट आंसर हो जाएगा। इसके बाद यहाँ पर लिखा पिलाया झीलें खालिस्तान में पाई जाती हैं, तो इसका राइट आंसर आ जाएगा राजस्थान में। क्या आ जाएगा दोस्तों, राजस्थान, इसका राइट आंसर लिख लेना है क्या, राजस्थान में पाई जाती हैं। इसके बाद दोस्तों यहाँ पर देखोगे यहाँ पर लिखा कोसी नदी को खालिस्तान का शोक कहा जाता है, तो इसमें आ जाएगा बिहार। क्या आ जाएगा दोस्तों, बिहार, इसका राइट आंसर आपका हो जाएगा। और इस प्रकार से आपका जो प्रश्न क्रमांक दो है पूरा हो जाता है। इसके बाद आता है प्रश्न क्रमांक तीन। चलिए देखते हैं प्रश्न क्रमांक तीन में आप लोगों से क्या पूछा गया है। तो गाइस यहाँ पर आप लोग देखोगे प्रश्न क्रमांक तीन में यहाँ पर आपको क्या करना है, सत्य सत्य बताना है। यहाँ पर आपका पहला लिखा है विश्व के सभी क्षेत्रों में समान जलवायु पाई जाती है, तो ये आपका असत्य हो जाएगा। इसके बाद यहाँ पर लिखा क्षुद्र ग्रह पृथ्वी और मंगल के बीच एक पट्टी के रूप में है, तो इसका राइट आंसर आपका असत्य हो जाएगा। इसके बाद यहाँ पर लिखा डेल्टाई भागों में भूमि का ढाल तीव्र होता है, तो ये भी आपका असत्य हो जाएगा। इसके बाद यहाँ पर लिखा गल्फ स्ट्रीम की की जलधारा गर्म जलधारा है, तो ये आपका सत्य हो जाएगा। इसके बाद यहाँ पर लिखा है सागरीय जल में प्रवणता का मुख्य स्रोत हिमनदी है, तो इसका राइट आंसर आपका असत्य हो जाएगा। इसके बाद यहाँ पर देखोगे उत्पादकों, क्या लिखा है, उत्पादकों में सभी हरे पौधे सम्मिलित होते हैं, तो इसका आपका सत्य हो जाएगा। इस प्रकार से आपका जो प्रश्न क्रमांक तीन है, आपका प्रश्न क्रमांक तीन पूरा हो जाता है। इसके बाद आता है प्रश्न क्रमांक चार। चलिए देखते हैं प्रश्न क्रमांक चार में आप लोगों से क्या पूछा गया है। तो गाइस यहाँ पर आप लोग देखोगे प्रश्न क्रमांक चार आता है, जहाँ पर आपको क्या कहना है, सही जोड़ियाँ यहाँ पर आपको बनाना है। यहाँ पर आपको पहला लिखा होगा, पहली जोड़ी लिखी है सबसे लंबी तट रेखा वाला राज्य, तो इसका राइट आंसर आ जाएगा आपका क्या दोस्तों, इसका राइट आंसर आ जाएगा आपका गुजरात। क्या आ जाएगा, गुजरात। इसके बाद यहाँ पर लिखा मन्नार की खाड़ी, तो मन्नार की खाड़ी आ जाएगा आपका भारत और श्रीलंका। इसके बाद फूलों और फूलों वाली बौछार, तो इसका राइट आंसर आ जाएगा आपका क्या, यहाँ पर तीसरे का राइट आंसर आ जाएगा आपका खा नंबर का आ जाएगा, जहाँ पर लिखा है कहवा किसी के लिए। इसके बाद यहाँ पर लिखा है आम्र वर्षा, तो आम्र वर्षा का आपका आ जाएगा क्या, यहाँ पर चौथे का आ जाएगा का नंबर का, जो कि यहाँ पर देख सकते हो केरल व तटीय कर्नाटक। इसके बाद यहाँ पर लिखा है 25 सेंटीमीटर से कम वर्षा, तो इसका राइट आंसर आ जाएगा आपका क्या, यहाँ पर आ जाएगा पश्चिमी राजस्थान का क्षेत्र।
इस प्रकार से आपका प्रश्न क्रमांक चार आपका पूरा हो जाता है। इसके बाद आता है प्रश्न क्रमांक पाँच। चलिए देखते हैं क्या पूछा गया है। तो गाइस यहाँ पर आप लोग देखोगे यहाँ पर आपको प्रश्न क्रमांक पाँच लिखा हुआ है, जहाँ पर आपको एक शब्द एक वाक्य में उत्तर लिखना है। तो यहाँ पर देखिएगा यहाँ पर लिखा प्रकाश संश्लेषण क्रिया के दौरान कार्बन डाइऑक्साइड किन यौगिकों में बदलती है। तो गाइस इन सभी के आंसर हम आप लोगों के लिए एक साथ लिखे बता देंगे। उससे पहले आप लोग प्रश्न देख लीजिए, दूसरे नंबर का, तीसरे, चौथे, पाँच में। यहाँ पर आपके टोटल पाँच क्वेश्चन लिखे हुए हैं। चलिए गाइस अब एक साथ आप लोगों के लिए पांचों क्वेश्चनों के आंसर आप लोगों के लिए बता देते हैं। तो गाइस यहाँ पर आप लोग देखोगे यहाँ पर नीचे जैसे ही जाएंगे तो दोस्तों यहाँ पर आपको पांचों क्वेश्चनों के आंसर राइट आंसर यहाँ पर देखने को मिल जाएगा। यहाँ पर आपका पहला लिखा होगा, दूसरा, तीसरा, चौथा, पांचवा। इन पांचों का दोस्तों आपको लोग चाहे लिख लीजिए चाहे स्क्रीनशॉट जो भी आप लोग करना चाहो कर सकते हो। चलिए गाइस इसके बाद जैसा कि हमने आप लोगों के लिए बताया था संपूर्ण पेपर का सॉल्यूशन बताएंगे, तो चलिए संपूर्ण का ही बताएंगे, लेकिन उसके लिए अपन को प्रश्न क्रमांक छः की ओर जाना होगा सबसे पहले। तो यहाँ पर देखो कि प्रश्न क्रमांक छः की ओर आ चुके हैं, जहाँ पर लिखा मानव भूगोल के किन्हीं दो शाखाओं के नाम लिखिए। चलिए गाइस तो इसका आंसर अपन लोग देख लेते हैं। तो इसका आंसर गाइस आपको यहाँ पर देखने को मिल जाएगा। देखिए यहाँ पर लिखा है मानव भूगोल के विषय आर्थिक भूगोल, राजनीतिक भूगोल, जनसंख्या भूगोल, सांस्कृतिक भूगोल, ये आपका राइट आंसर हो जाएगा। इसके बाद गाइस यहाँ पर आप लोग देखोगे अगला लिखा होगा प्रश्न क्रमांक सातवां, जहाँ पर लिखा है जोवियन और पार्थिव ग्रहों में क्या अंतर है। अब तो यह अंतर लिखिए। तो गाइस एक काम आपको करना है, इन सभी के आपको सबसे पहले प्रश्न देख लेना है, फिर एक साथ आपको आंसर बता दिए जाएंगे। तो यहाँ पर आप लोग प्रश्न क्रमांक सात देख लीजिए। इसके बाद दोस्तों यहाँ पर प्रश्न क्रमांक आठ, साथ में दोस्तों अथवा का भी लिखा होगा, फिर प्रश्न क्रमांक नौ है, प्रश्न क्रमांक दस है। इसके बाद दोस्तों प्रश्न क्रमांक ग्यारहवां और बारहवां देखने को मिल जाएगा। बारहवें के बाद यहाँ पर प्रश्न क्रमांक तेरहवां देखने को मिलेगा। तेरहवें के बाद दोस्तों यहाँ पर तेरहवें के अथवा का लिखा होगा, फिर यहाँ पर आपका चौदहवां चौदहवें नंबर का प्रश्न लिखा होगा, फिर यहाँ पर पंद्रहवें नंबर का, और यहाँ पर आपका प्रश्न क्रमांक सोलह लिखा हुआ है। और आगे जाएंगे तो यहाँ पर सत्रह, अठारह, उन्नीस, बीस और आगे जाएंगे तो दोस्तों यहाँ पर आपके टोटल बीस ही क्वेश्चन यहाँ पर दिए गए हैं। चलिए गाइस अब इन सभी क्वेश्चनों के आंसर आप लोगों के लिए बता देते हैं। तो दोस्तों वैसे यहाँ पर देखिए ये जो एक प्रश्न क्रमांक एक से आपके पाँच तक के हैं, ये तो हमने आप लोगों के लिए सभी के संपूर्ण हल सहित बता दिए हैं। इसके बाद दोस्तों डायरेक्टली प्रश्न क्रमांक छः से देखेंगे तो गाइस यहाँ पर प्रश्न क्रमांक छः का आंसर यहाँ पर लिखा हुआ है। इसके बाद गाइस और आगे जाएंगे तो इसके बाद गाइस यहाँ पर आप लोग देखोगे यहाँ पर आपको प्रश्न क्रमांक सातवें का आंसर देखने को मिल जाएगा, जो कि आप लोग यहाँ से देख सकते हो। पार्थिव एवं जोवियन ग्रहों में निम्नलिखित अंतर यहाँ पर दिए गए हैं। जो यहाँ पर देखिए पहला अंतर है, ये आपका दूसरा है और ये आपका तीसरा अंतर यहाँ पर दिया गया है। इसके बाद गाइस यहाँ पर आपको प्रश्न क्रमांक आठवें का आंसर देखने को मिल जाएगा। आठवें के बाद गाइस यहाँ पर आप लोग देखोगे यहाँ पर आपका प्रश्न क्रमांक नौवें का आंसर आपको देखने को मिल जाता है, ठीक है। इसके बाद गाइस यहाँ पर देखोगे तो प्रश्न क्रमांक नौवें के बाद दोस्तों यहाँ पर आपको प्रश्न क्रमांक दसवें का आंसर देखने को मिल जाएगा।
और प्रश्न क्रमांक दसवें के बाद दोस्तों यहाँ पर आपको प्रश्न क्रमांक ग्यारहवें का आंसर देखने को मिल जाएगा, ठीक है। ग्यारहवें के बाद गाइस यहाँ पर आपको प्रश्न क्रमांक बारहवें का आंसर देखने को मिल जाएगा। बारह के बाद गाइस यहाँ पर आपको प्रश्न क्रमांक तेरहवें का आंसर देखने को मिल जाएगा। तेरहवें के बाद दोस्तों यहाँ पर आपका प्रश्न क्रमांक तेरह ही चल रहा है। इसके बाद यहाँ से आपका प्रश्न क्रमांक चौदह स्टार्ट हो जाएगा। चौदह के बाद दोस्तों यहाँ पर आपका प्रश्न क्रमांक पंद्रह स्टार्ट हो जाएगा। पंद्रह के बाद गाइस यहाँ पर आप लोग देखोगे यहाँ पर भी आपका पंद्रह नंबर का है, यहाँ पर भी आपका पंद्रह का है। इसके बाद गाइस यहाँ पर आपका प्रश्न क्रमांक सोलह का यहाँ पर स्टार्ट हो जाएगा। सोलह के बाद गाइस यहाँ पर देखोगे सत्रह नंबर का आपका क्वेश्चन यहाँ पर देखने को आपको मिल रहा होगा, ठीक है। इसके बाद गाइस यहाँ पर देखिए यहाँ पर आपका सत्रह का है, इस अठारह का है। देखिए ये आपका प्रश्न क्रमांक अठारह का अथवा का है। क्या दोस्तों यहाँ पर प्रश्न क्रमांक सोलह है, फिर यहाँ पर ये आपका अठारह का अथवा का है जो कि यहाँ पर देख सकते हो। इसके बाद गाइस यहाँ पर आपका प्रश्न क्रमांक उन्नीस देखने को मिल जाता है, यहाँ से यहाँ तक और यहाँ तक भी दोस्तों आपका प्रश्न क्रमांक उन्नीस ही रहेगा, ठीक है गाइस। यहाँ पर तो दोस्तों और जो आपका प्रश्न क्रमांक बीस है गाइस, इसमें आपको मैप लिखना है। क्या कहना है दोस्तों, इसमें आपको मैप भरना है, तो ये आपको देख लेना है गाइस। यहाँ पर हमने आप लोगों के लिए लगभग आपका जो भूगोल का पेपर है इसे संपूर्ण हल सहित बता दिया है। तो गाइस यदि आप लोगों के लिए वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर दें, दोस्तों में शेयर कर दें, चैनल को सब्सक्राइब कर दें इसी प्रकार के नए नए वीडियो देखने के लिए। चलिए गाइस मिलते हैं फिर कोई नई वीडियो में, जब तक के लिए जय हिंद जय भारत।